इन चुनावां में सफलता के लिए प्रधान मंत्री डॉक्टर लोटे को मेरी ओर से और सभी भारत्वियों की दर्ब से बहुत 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 बधाई और शुबकाम नाएं मुझे विश्वाथ है कि उनके नित्रुत्व में भुटान सफलता और खुशाली की रहाँ पर प्रगति करता रहेगा फ्रेंट्स प्रधान मंत्री डॉक्टर लोटे ने भुटान के लिए उनके नेरोइंग डगैप वीजन के मारे में मुझे विस्थार से जानकारी दी मैं उनकी दृदरष्ट्री की सराना करता हूँ मुझे इसलिए भी बहुत प्रसंता है कि उनका वीजन हमारा जो सबका साथ सबका विकास का वीजन है उस्से मेल रखता है मैंने प्रधान नंत्री जी को आस्वस्त किया है कि बुटान के विकास में भारत हमेशा की तरह एक भरोसे मन मित्र और साजेदार की भूमे का निभाएगा बुटान की बारवी पंचवर्शी योजना में भारत चार हजार पांच सो करोड रुप्य का योगदान देगा यह योगदान भुटान की आवशक्ताओं और प्रास्विक्ताओं के अनुरूप होगा फ्रेंड्स भारत और भुटान के सहयोग के लंबे इतिहास में हाइड्रो प्रोजेक्ट में सहयोग एक एहम हिस्सा रहा है आज हमने इस महत्वपुन सेक्टर में सभी सम्मंदित प्रोजेक्ट में अपने सहयोग की समक्षा की है यह प्रसंदता का विशा है कि मांग देश्यू प्रोजेक्ट पर काम सिग रही पुरा होने वाला है इस प्रोजेक्ट के टेरिप पर भी सहमती हो गई है अन्य प्रोजेक्ट पर भी कारिय संतो जनक प्रग्रिदि कर रहा है और हम दोनों सभी प्रोजेक्ट को और अधिकती देना चाहते हैं हमारे सहयोग में एक नया आयाम अंतरिक्ष विज्ञान है मुझे प्रसनता है कि साउथ एशियन सेटेलेट के लाप उठाने के लिए इस रोध वारा भुटान में बनाये जा रहा ग्राउंड स्टेशन भी सिग्र तयार होने वाला है इस प्रोजेक्ट के पूरा होने से भुटान के दूर दराज के शेत्रों में भी मौसम की जानकारी, टैली मेडिसिन और डिजास्टर रिलीव जैसे कारियों में मदद मिलेगी प्रेंट्स आज प्रधानमत्री डॉक्टर लोटे ने मुझे एक खुशखबरी भी दी है बुटान सरकार ने स्विग रही रुपे कार्ट को लाँच करने का निरने लिया है एक्सलेंसी, इस निरने के लिए मैं आपका रदे से आभार प्रगड करता हूँ मुझे विश्वास है कि इससे दोनों देशों के बीच पीपल टू पीपल समंधों को और अधिक बल मिलेगा एक्सलेंसी, आपने अपनी पहली विज़ेश चात्रा के लिए भारत को चुना और चार वर्ष पहले प्रधान मंत्री के रूप में मेरी पहली विज़ेश चात्रा भी भुटान की ही थी एक दूसरे के साथ सहयोग मजबूत करने के लिए विकास की रह पर कदम से कदम मिला कर आगे बढ़ने के लिए हमारी साजा प्रतिवधता का यह प्रतीख है मुझे विश्वास है कि आपकी यह भारत यात्रा हमारे सबंदों को एक नई गती देने में सफल होगी इन ही शब्दों के साथ मैं एक बार फिर भारत में आपका और आपके डेलिगेशन का हार दीख स्वागत करता हूँ धन्यवाद ताशी डेलेग प्रत्वर्ट करता है ये नहundertकी है प्रेस्ती जोपिज है cinco फिलुटतर लिड़ेता टॉर्ह्GI उ 68 पिर अडेले चिल्सकार टॉटस्टे लग्योथी जो अिल्सकी हो यह नुन्से वे टर बात दॉmusic के लुंट highlights लोूक Cream that I am here today to reciprocate that. Yes, it's true that I also would like to choose and have chosen India to be the first country on my foreign visits. But more than that, what many may not know is, as the third parliamentary elections took place in Thimphu and the results were declared on the 18th of October and the 20th morning, that is barely 20 hours after the official results were declared, I got a call from none other than Prime Minister Modi ji. Prime Minister Modi ji was the only and the first head of the government who personally took trouble to call me and congratulate me and express how happy he was as we progressed how democracy is taking root in Bhutan. How should we go further? It was that day, 24 hours after the election, the results were out. I didn't even take office then. Prime Minister Modi ji wanted me to visit India. And it was on that day that Prime Minister told me that he will send his expert team, including his foreign secretary, to make my way to visit India. And it happened today. We are very thankful that all the arrangements are excellently done. And we also bring in lots of regards, love, care and affection from my king and all the people of Bhutan to all the people of India. So, as I was saying this morning, the main mission of this visit is to appreciate end of Bhutan relation and to take end of Bhutan relation at much greater heights. As I was saying this morning that, yes, we are celebrating 50 years of end of Bhutan friendship or diplomatic relations. But more than that, now we need to score a century. May we go on to score double centuries and triple centuries. For that, we are very, very happy that Prime Minister Modi ji has personally committed to be with us, to support us, and in that light, you all heard that the government of India has again extended full support for our 12th high-year plan and also to support our traders who are being affected by the GST that has come into action in India. So, for all these gestures, we are very, very grateful, Prime Minister sir, and it only shows how much you are concerned as a big neighbor to support your neighbors. So, a neighbor-first policy goes very much in line with narrowing the gap that we fought for in the last election. Thank you very much. And as we all know, hydropower had been the main source of revenue for our country, and for that, India had been very, very generous to be seeing us through, and we have many, many miles to go in that, and we are very happy that we heard this morning that the Government of India is fully committed to support whatever negotiations that is going on for Mangi Chu Tarif, as well as to make Sankoosh project happen as soon as possible. So, we are very happy for that, and before I say anything, I would like to, if your schedule permits, please visit Bhutan as soon as possible, and maybe Mangi Chu project is commissioning very soon, in the next few months' time, and it would be our honor to have Prime Minister Modi Ji to inaugurate that project and to see us through many more projects to come. On that front, that is at the end of Bhutan relation. We are very highly appreciative of what India is doing and what India has achieved under a dynamic leadership of Prime Minister Modi. We all call it, very candidly, Modi factor. We know it is easier said than done, that too, in a hugely, hugely popular country like India, to bring in major dynamic shift is very, very difficult. But, Your Excellency, I am pleased to inform that you have done it, and we have all the regards for that, and as a very highly spiritual country, we can offer you all our heartfelt prayers into all the endeavors in future. Thank you very much for being an excellent host. Thank you very much. Thank you, Excellency. This concludes the press event. Thank you all for joining us.